वांटे चल रहा शातिर किसम का गोकश 15,000 कई कि नामी बतमाश मुठवेड में धरा गया जिसके कबजे से एक स्प्लेंटर बाइक बिना नंबर की और एक तमंचा 315 बोर दो जिन्दा कार्टूस एक खोका कार्टूस परामत की गई मौके पर पहुंची सीओ गिवजास चंकर तिपाठीरी जान करें देते हुए बतायक इंस्पेक्टर एमेस गिल को मुख्मीर से सुशना मिली थी कि आज फिर बडोत रोड की तरफ कामिल और फिकालोपूत रजबा निवासी हरोर सरूर पूर जिला मेरेक्टर फिर किसी वाज़त को अंजाम देनी के लिए आ रहा है जिसमें इंस्पेक्टर एमेस गिल ने बायावला चोकी इंचार संजय यादव के साथ एस आई योगिंदर सिंग, एस आई जसुर जैवेर सिंग, परासोले चोकिंग, चार्शलेंदर सिंग पुलिस पल को साथ लेकर बलवंती स्कूल के पास पैकिंग अभियान चुलाया जिसमें बायक सवार बदमाश पुलिस को देकर स्टेडी डोड नहरगी तरफ पुलिस से फाइरिंग करते हुए भागने लगा जिसमें सिपाई शिव कुमात चागे बदमाश की गोली लगने से घायल हो गया वह पुलिस पार्टी ने आत्मरक्षा करते हुए जिवाब कारवाई की जिसमें बदमाश की पैर में गोली लगने से बदमाश खायल हो गया जिसके कबचे से एक स्पैंजर बायक वे एक तमंचा 315 बोर के साथ दो जिन्दा कारतूस वह एक खोकर कारतूस पर आमाद हुए और ये गुढ़ाना थाने से दो मुकदमें वानची चोल रहे और जिस पर डेट दचन से दिक गोकशी के मुकदमें दर्ज है जिसे जेल पेस्टिया है पर को गोकशी घटना हुई थी उसमें एक आदमी जो है अरेस्ट हुआ था मुटभेड़क दो रहा है उस मौके से ये फरार हुआ था इसका नाम कामिल उर्फ कल्लू सनब जबार हर्रा सरूर पूर मेरेट करने वाला है ये सातिर किसिम का जो है गोकश है इस पर 15,000 रुपए का इनाम था आज इन्फार्मर से इस्पेक्टर बुढ़ाना मगनवीर सिंग को सूचना मिली कि ये बड़ाओ साइट से फिर आ रहा है इधर की तरफ बायवाला की तरफ इस इन्फार्मेशन पर इस्पेक्टर बुढ़ाना अपनी टीम के साथ चोकिंचार परासौली चोकिंचार बायवाला को लेकर और साथी पुलिस कर्मियों को ले करके आए और यहां पर चेकिंग में मामूर हो गया इसी दौरान ये बड़मास खता हुआ दिखा इसे रोकने का प्रयास किया गया तो ये सठेडी नहर फुलिया से लेफ्ट को मुड़के भागा पीछा किया गया तो ये गन्ने के खेत मे लिए है ब्लैक कलर की बिना नंबर की स्प्लिंडर मोर साइकल एक तमंचा है 315 बोर दो जंदा कार्थूस एक खोगा कार्थूस